The gray man. तो चलो netflix अपना grave खुद खोदते खोदते इस साल thor, interceptor और spiderhead जैसी movie निकालने के बाद इन्फिनिटी वॉर एंड एंडगेम की डायरेक्टर the russo brothers को हायर करके 200 मिलियन डॉलर के बजट डाल दिया, मतलब लगभग 1600 करोड़ रुपए। ये भी ठीक है भाई। बाय द वे, अगर तुम लोग स्पॉइलर की उम्मीद से यहाँ आए हो तो sorry to disappoint you, but नहीं मिलेगा। Hello and welcome you all to the another video of unbiased Arya. तो चलो आज बात करते हैं netflix की आज तक की सबसे महंगी फिल्म the gray man के बारे, starring Ryan Gosling, Chris Evans, Ana de Armas and Dhanush. India में तो इस फिल्म का मेजर हाईलाइट ही ये है कि इसमें dhanush है, जबकि उनके रोल को एक एक्सटेंडेड कैमियो से तो ज्यादा नहीं ही बोल सकते हैं, बट यार एक अलग ही भौकाल था उनका यहाँ। इस movie को हम लोग बोल सकते हैं mixture of James Bond and Mission Impossible with some spice of Jason Bourne. इसमें हमें साफ दिखता है कि 200 मिलियन कहाँ ये लोग इन्वेस्ट किए हैं। मतलब ऐसा action sequences and fight scenes जिसको लैपटॉप के स्क्रीन पे देख के बस ये फील हो रहा था कि ये movie बस थिएट्रिकल एक्सपीरियंस ही डिजर्व करती है बस। बट वहीं टिपिकल स्पाई स्टोरी बस इसका थोड़ा एक्साइटमेंट लो कर रही थी। This wasn't a super intelligent movie like Jason Bourne, but एक मीडियोकर की कैटेगरी से थोड़ी ऊपर थी। और आपको ott पे ही रिलीज करना था, then why you didn't go for more brutal performance. Mean बहुत जगह ऐसा फील हुआ कि यहाँ वायलेंस सीन्स को और अच्छे से दिखाया जाता, like stabbing scenes and more, तो ज्यादा इंपैक्टफुल रहता। और भाई हॉलीवुड वालों इतना क्या दोस्ताना है आप लोगों को प्लेन से कि हर दूसरे movie में प्लेन का एक्सीडेंट या क्रैश करवाते रहते हो। मे बी प्रोडक्शन हाउस वाले ये क्राइटेरिया सेट करके रखे होंगे कि अगर आप एक एक्शन movie बना रहे हो तो प्लेन तो क्रैश करवाना ही हो। जैसे हमारे बॉलीवुड में है कि movie चाहे किसी भी जॉनरा की हो, गाने तो आपको डालने ही होंगे। अपार्ट फ्रॉम एक्शन इसके कैमरा वर्क्स और सिनेमेटोग्राफी एंड परफॉर्मेंस सबके बहुत बढ़िया है, चाहे वो Ryan Gosling हो, अमरीकी कप्तान हो या dhanush हो। आई पर्सनली बिलीव कि dhanush का कुछ 5-7 मिनट का कैमियो में ही इतना डेप्थ था कि उनके ऊपर एक स्टैंड अलोन movie बनाई जा सकती है, जहां उनकी बैक स्टोरी या फिर आगे किसी मिशन पे भेजा जा सकता है उन्हें। I would love to see him more in this grey roles. ये movie अपने आप को james bond को mission impossible में घुसाते हुए खुद को बहुत प्रेडिक्टेबल कर देती है। आई मीन टू से कि ये फिल्म अच्छी है, बट स्टोरी वाइज इसमें ज्यादा डेप्थ देखने को नहीं मिलता है, but as an action entertainer बहुत मजा देती है ये फिल्म। ये बहुत जगह जॉन विक तक की फीलिंग दे देती है, but it's sad to say it has nothing new to offer. ये हमें कुछ नया डिलीवर नहीं करती है। मतलब 1600 करोड़ की movie से इतना तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं कि हमें एक छोटा सा ही सही बट एक रोलर कोस्टर राइड पे बिठाया जाए। ये सेम स्टोरी हमें ना जाने कितने हॉलीवुड स्पाई एक्शन मूवीज में परोसा जा चुका है, इस बार exotic locations and stunning action sequences के साथ। इसका बीजीएम इसका एक नेगेटिव में से ही एक है। जिन मूवीज के एग्जाम्पल हम पहले दिए थे, इफ तुम इन्हें पहले देख चुके हो तो बस नाम सुनते ही उनका बीजीएम आपके दिमाग में चलने लगेगा। बट इस movie को पूरा कुछ देर पहले ही देखने के बाद भी मेरे को ये याद नहीं है कि इसमें शायद कोई बीजीएम भी था जो इम्पैक्टफुल रहा हो। इस movie में एक भी पॉइंट पे विलन हीरो को ओवरपावर नहीं कर पाता है, बट हाँ Chris Evans से मैनियक वाला वाइब थोड़ा सा तो आता ही है। Ryan Gosling में तो न जाने कितनों की आत्मा है, अब हम पहले बता ही चुके हैं किन किन की। Dhanush should have got more screen presence क्योंकि बस थोड़े ही देर में वो शो स्टीलर बन गए थे। इस movie का एंडिंग में कोई इसका सबसे बड़ा नेगेटिव लगा, पता नहीं वो इसका सीक्वल बनाने के लिए ये किए या क्या, ये तो पता नहीं, बट movie के बस पांच मिनट के बाद से ही प्रोटैगनिस्ट जिस कॉज के लिए भाग रहा है लास्ट में वो उसी को गिव अप कर देता है। ये थोड़ा सा डाइजेस्ट नहीं हुआ। एक प्रॉपर एंडिंग इफ इसका रहता तो इस बिना डेप्थ वाली स्टोरी में भी थोड़ा जान आ जाता, क्योंकि इट इज सेड अंत भला तो सब भला। इस movie का नाम when John Wick becomes James Bond struck in Mission Impossible franchise रहता तो ज्यादा सेंस बनता। एनीवेज, इफ आप घर पे बैठे हो, बोर हो रहे हो या शमशेरा जैसे movie पे पैसे बर्बाद नहीं करना चाहते हो, then you can go for it. और या फिर आप Ryan Gosling, Captain America, Ana de Armas या dhanush के फैन हो तो you will definitely enjoy this movie. Otherwise ये आपको मिक्स्ड फीलिंग तो दे सकता है कभी कभी, बट टाइम वेस्ट तो नहीं फील होगा, इस बात की गारंटी है। Anyways, I rate this movie 8 out of 10 stars. और अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख लिए हो तो आप सबको धन्यवाद। और बोलना पड़ेगा क्या यार, सब्सक्राइब कर सकते हो तो कर दो, नहीं करना है तो तुम्हारा मन। Signing it off.
अबे रिक्शा वाले, पैसा ना लेना मैडम से, भाभी है तुम्हारी।
कौन सी वाली भैया?
ये लंबी वाली जो गुस्से में है।
क्या देख रहे हो? आगे देखो। You are mad. ऐसा कुछ नहीं है। Forget me.
You forget me.